बुधवार सुबह तमिलनाडु के कुन्नूर में सेना का M I seventeen V five विमान हादसे का शिकार हो गया। इस विमान में देश के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बिपिन रावत और उनकी पत्नी समेत लगभग 14 सेना के अधिकारी शहीद हो गए। जानकारी के मुताबिक खराब मौसम के चलते हेलीकॉप्टर दुर्घटनाग्रस्त हुआ था। इस बात की जानकारी इंडियन फोर्स ने अपने ट्वीट के जरिए दी है। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ general बिपिन रावत और उनकी पत्नी मधुलिका रावत का निधन हो गया। तमिलनाडु के कन्नूर में वायुसेना के हेलीकॉप्टर क्रैश के बाद जनरल रावत घायल हालत में अस्पताल में भर्ती कराए गए थे, जहां उन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया। उनके साथ विमान में पत्नी और वरिष्ठ सैन्य अधिकारियों समेत 14 लोग सवार थे। वायुसेना ने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी। बता दें कि जनरल रावत आर्मी चीफ से 31 दिसंबर 2019 को रिटायर होने के बाद देश के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बने थे। वह 31 दिसंबर 2016 को आर्मी चीफ बनाए गए थे। उत्तराखंड से ताल्लुक रखने वाले जनरल रावत को पूर्वी सेक्टर में एलओसी, कश्मीर घाटी और पूर्वोत्तर में काम करने का लंबा अनुभव था। अनशात इलाकों में काम करने के अनुभव को देखते हुए मोदी सरकार ने दिसंबर 2016 में जनरल रावत को दो वरिष्ठ अफसरों पर तरजीह देते हुए आर्मी चीफ बनाया था।